हेलो एवरीवन, दोस्तों बहुत स्वागत है आप सभी का। पिछले दो तीन दिन से किसी भी टाइप से आपसे बात नहीं हो पाई क्योंकि मैं हल्द्वानी से हूँ और आपने न्यूज़ में या फिर न्यूज़पेपर में देखा होगा यहाँ पे कुछ क्लैश होने की वजह से कुछ राइट्स हो गए थे जिसकी वजह से कंडीशन नॉर्मल नहीं रही थी और गवर्नमेंट ने इंटरनेट को बंद कर दिया था। सो, अभी कल ही शाम से यहाँ पे इंटरनेट थोड़ा सा ठीक हुआ है तो हम आपके साथ आए हैं क्योंकि मैंने ये सोचा था कि फ्राइडे को कुछ चीज़ें मैं आपके साथ अनाउंस करूँगा बट वो नहीं हो पाई क्योंकि अचानक से इंटरनेट बंद हो गया था। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग हेल्दी होंगे, सेफ होंगे एंड बहुत पॉजिटिव होंगे अपने एग्जाम्स को लेके, अपने रिजल्ट्स को लेके। ओके, सो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन चीज़ें शेयर करना चाहता हूँ। तो उससे पहले मैंने जैसे आपको बताया कि चाहे आपने I P S A F O का मेंस एग्जामिनेशन दिया है, चाहे इस साल एग्जामिनेशन देने वाले हैं या फिर किसी भी दूसरे एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं या ग्रेजुएशन के किसी भी ईयर में है, तो ये मैं उम्मीद करता हूँ आपसे कि आप अपने सारे ही ऑप्शंस को बहुत अच्छे से देखते हुए चलेंगे, सिर्फ एक चीज़ नहीं देखेंगे। उससे, उसके रिगार्डिंग मैंने कुछ दिनों पहले Union Bank और पंजाब नेशनल बैंक वाली वीडियो भी बनाई थी। मैंने ये भी बताया था कि कैसे एक्सपीरियंस प्लस कुछ एडिशनल चीज़ें होने से आपके पास या फिर किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन होने के बा-, बाद कैसे अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती है, कंपटीशन बहुत कम हो जाता है। तो ये चीज़ थोड़ा सा आज हम डिस्कस करेंगे। तीन चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, जिसमें सबसे पहली चीज़ है कि I B P S A F O का इंटरव्यू। तो मैं यहाँ पे बहुत अच्छे से आपको बता दूँ, I B P S A F O का जो इंटरव्यू है उसके लिए जब आप प्रिपरेशन करेंगे तो उसमें आपको वो प्रिपेयर करना है जो आपने मेंस में नहीं किया है। देखिए, आपने एग्रीकल्चर जितना पढ़ना था आपने ऑलरेडी पढ़ चुका है, मेंस में भी आपने पढ़ लिया है, आप दूसरे एग्जाम्स के लिए भी पढ़ रहे होंगे। अब इंटरव्यू के लिए भी ये नहीं कि फिर से एग्रोनॉमी पढ़ना शुरू कर दिया। ये समझिएगा, इंटरव्यू एक पर्सनैलिटी का टेस्ट होता है, आपकी ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज चेक की जाती हैं, तो उसके लिए आप कितना कम्युनिकेट कर पाते हैं, कितना एक्सप्रेस कर पाते हैं, ये इंपॉर्टेंट होता है रादर देन की नॉलेज। क्योंकि आपको पता है सब्जेक्ट्स का कहीं अंत नहीं है, क्वेश्चन कुछ भी पूछा जा सकता है। तो उससे ज़्यादा अच्छा है कि आप ये फोकस करें कि क्या आप इंट्रोडक्शन दे पा रहे हैं कि नहीं दे पा रहे हैं, आपके रीज़न क्लियर आपको है कि नहीं है, कोई डुअलिटी तो नहीं है मन में, इस पर ध्यान दीजिए। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ है कि I B P S A F O का एग्जाम आपने दिया तो अच्छा, नहीं दिया है इस साल देने वाले हैं तो भी अच्छा है, ग्रेजुएशन में आप हैं तो भी बहुत अच्छी बात है। बट मैं यहाँ पे एक चीज़ कहूँगा, सिर्फ I B P S A F O को ही मत देखिए अभी, क्योंकि फरवरी का टाइम है, मार्च अप्रैल में बहुत सारे पोस्ट ग्रेजुएशन के फॉर्म आते हैं या फिर एडमिशन्स होते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा देखिए। और पोस्ट ग्रेजुएशन करने का मतलब भी ये नहीं है कि सिर्फ आप agronomy, genetics, plant breeding, entomology, pathology में करें। देखिए कि और कैसे अपॉर्चुनिटीज बढ़ सकती हैं, क्या ऐसी एडिशनल डिग्रीज हैं जिनके करने से बहुत बेनिफिट होते हैं, चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में हो चाहे प्राइवेट सेक्टर में हो। ये चीज़ ज़रूर देखिए, क्योंकि आपने देखा यूनियन बैंक में या पंजाब नेशनल बैंक में या फिर इवन इसरो में कि कैसे डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स में अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होगा तो कितना कंपटीशन लिमिटेड हो जाता है। तो वो चीज़ ज़रूर देखनी है। सिर्फ ये नहीं कि पूरे कॉलेज के सीनियर्स ने I P S A F O निकाला है तो हम भी चल देंगे उसके पीछे, वो ज़रूर करिए, बट उसके साथ साथ देखते रहिए कि आपको कितनी अवेयरनेस आप इकट्ठा कर सकते हैं अपने करियर के लिए। और जितनी आप देखिएगा अवेयरनेस क्रिएट करेंगे, आप दूसरों से अलग होते जाएंगे, कंपटीशन तो वहीं कम होता जाएगा।
तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरी आती थी कि सर हमको पोस्ट ग्रेजुएशन भी प्रिपेयर करना है, ibpsafo भी करना है, बीच बीच में और एग्जामिनेशन भी आते हैं उनको भी प्रिपेयर करना है, बट ऐसे में जब हम कोर्सेज लेते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज का डिफरेंट डिफरेंट प्राइसेज हैं। तो इसके लिए हम एक कंसोलिडेटेड कोर्स आपके लिए लेकर आए हैं, वो है मेगा बी एग्री। तो मेगा बी एग्री क्या है? ये एक मेगा कोर्स है जिसमें कि जितने भी एग्रीकल्चर रिलेटेड कोर्सेज होते हैं वो सारे आपको एक साथ ही मिल जाते हैं। तो आप इसको देखेंगे, हमारी वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं, उसमें आपको दिख जाएगा। इसका जो प्राइस हमने रखा हुआ है वो अभी 11,777 रखा हुआ है, जिसमें आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप देखेंगे मेगा बी एग्री प्लस एक कोर्स है जिसमें कि नाबार्ड एग्री कोर्स भी इंक्लूडेड होता है। ओके, तो ये कोर्सेज ऐसे हैं जैसे आपको पता ही है कि ibpsafo में क्वांट्स इंग्लिश एग्रीकल्चर है, एफसीआई का एग्जामिनेशन आता है उसमें एथिक्स मैनेजमेंट भी होता है, उसमें केमिस्ट्री भी होती है, जूलॉजी भी होती है, बॉटनी भी होती है, फूड एक्ट्स भी होते हैं, फिर एपिडा का आता है उसमें डिफरेंट सब्जेक्ट्स होते हैं, एफएसएसएआई का आता है उसमें डिफरेंट सब्जेक्ट्स होते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो ये सारी ही चीज़ें आपको एक ही कोर्स में मिल जाएंगी, वो है हमारा मेगा बी एग्री या फिर मेगा बी एग्री प्लस। आप उसको वेबसाइट में जाके विजिट कर सकते हैं, ज़रूर कीजिएगा। तो ये Announcement हमको फ्राइडे करनी थी, वो आज हमने की है। बट इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो यही है, कोचिंग तो देखिए जब आप अपना पाथ चूज़ कर लेंगे उस पर कैसे चलना है क्या करना है वो तो हो ही जाएगी, उसमें कोई टेंशन नहीं। और ixamBee एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है जो क्योंकि आपकी यहाँ पे प्रिपरेशन 50% फास्टर होती है, हम कह सकते हैं कि लीक से हट के, और जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही बात। और दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये है कि आप सबसे पहले देखिए कि अपॉर्चुनिटीज़ क्या-क्या हैं, कैसे आप अपने लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ बना सकते हैं, ये सारी चीज़ पे ज़रूर सोचिएगा। कोई भी डाउट है, क्वेरी है, क्वेश्चन आप में पूछ सकते हैं। मैंने अपना Telegram देखा, जैसे ही मैंने ऑन किया उसमें बहुत सारे मैसेजेस थे तो मैंने फिर से उसको बंद कर दिया है। अभी मैं उसको शाम को जब टाइम लगेगा तब फिर मैं उसको फिर से देखूंगा और फिर से उसमें जितने भी स्टूडेंट्स के क्वेरीज हैं उनको मैं आंसर करना शुरू करूंगा। ओके, इसके अलावा जितने भी कमेंट्स हैं या फिर और जगह भी आपने मैसेजेस किए हैं उनको भी मैं शाम तक देखूंगा, रिप्लाई करूंगा। बट उससे पहले ये है कि सबसे इम्पॉर्टेंट जो ये है कि हम फ्यूचर में ऐसा क्या करें कि हमारे इंटरेस्ट की भी चीज़ हो, पैशन की भी चीज़ हो और साथ ही साथ कंपटीशन भी हमें उतना ना फील हो, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो इस पर ज़रूर सोचिएगा। Stay healthy, stay fit, stay happy and all the very best for examinations.